2023 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान क्रिकेट की टीम का सफर अभी तक अच्छा नहीं रहा है पांच मैचों में तीन हार के बाद पाकिस्तान के उपर सेमी फाइनल से बाहर होने का खत्रा मन रहा है लेकिन एक बड़ी खवर और ये खवर ये है कि हिंदुस्तान के भरोस सेमी फाइनल तक पाकिस्तान के टीम अब जा सकती है आप ये सोच रहे होंगे कि कैसे हो सकता है तो देखिए बड़ा सिंपल सा है पहले तो पाकिस्तान को जो बच्चे चार मुकाबले है पाकिस्तान को अगला मुकाबला है साथ अफरिका के साथ 17 सक्टूबर को उसके बाद पाकिस्तान का अगला मुकाबला है 31 सक्टूवर को बांगलादेश के खिलाफ उसके बाद बैंगलोरी में न्यूजी लेंड के खिलाफ मुकाबला है 4 अमर को और फिर आखरी लीग मुकाबला है 11 अमर को एक लेंड के साथ तो देखे कि पाकिस्तान को ये करना होगा कि उन्हें हर हाल में अपने बच्चे वे चारों मुकाबले जीतने होगे पाकिस्तान बिल्कुल भी अफॉर्ड नहीं कर सकता यहां से एक भी मैच हारना और अगर यहां से एक मैच भी हारे तो आप वर्ल्ड कप से बाहर हो जाओगी अब इंडिया के बरुसे कैसे हैं? पाकिस्तान आ सकता है सेमी फाइलल में और उसके बारे में बता दे तो इंडिया के बरुसे कैसे आ सकता है कि Point Stable के बारे में समझते हैं कि Point Stable में आप देख सकते हैं कि जो टॉब की 5 टीम है इंडिया, अफरिका, और नूजिलेंड, अच्ट्रेलिया और पाकिस्तान ये टॉब की 5 टीम है अभी आसानी से सेवी फाइलल में जाने का इन पाचों के पास रास्ता है और पाकिस्तान की 5 मैच में सिर्फ 2 जीत है ऐसे में अगर पाकिस्तान की टीम अपने बचे वे सारे मुकाबले जीत जाती है तो पाकिस्तान के 9 मैचों में 6 जीत हो जाएंगी और वहीं अब पाकिस्तान को इंडिया से मतलब दुआ मांगनी होगी कि इंडिया किसी भी तरह दच्छिड अफिरका को हरा दे क्योंकि यहाँ पर अगर दच्छिड अफिरका इंडिया से हार जाती है और दच्छिड अफिरका पाकिस्तान से हार जाती है तो फिर यह सिनरियों यह बनेगा कि दच्छिड अफिरका के ऊपर भी वल्ड कप से बाहर होने का ख़द्रा मन राएगा साथ ही पाकिस्तान को यह भी कोशिश करना होगा कि वह अपने बच्चे सारे मैच जीते अपना रंड रेट बहतर करें तभी एक उमीर बन सकती है अभी हाली में अस्ट्रेलिया ने एक बड़ी जीत दर्ज कर लिए और पॉइंस के वाल में उप हारता है फिर बोलेंगे कि मैच फिक्स था यह वगर वगर जो भी है अभी के लिए वस इतना ही रोजाना आपसे मुलगात होती रहेगी आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान आगे कि सारे मैच जीत पाएगा और क्या पाकिस्तान सेमी फैनल में जाते वे नजर आ रहा है